Subscribe कीजिए coep world चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन को for getting every latest update.
Hello friend, welcome to this coep world YouTube channel. तो MHT CET 2020 की NEW EXAM DATE में एक नया अपडेट आया है फ्रेंड्स, और उस अपडेट का आपके एग्ज़ाम डेट पे कैसा इम्पैक्ट करने वाला है उसके ऊपर TOTAL INFORMATION इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो जो न्यूज़ है उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी, वहाँ पर जाके क्लिक करके भी आप रीड कर सकते हैं। तो आपको बता दूं कि महाराष्ट्र के जो गवर्नमेंट है उन्होंने डिक्लेयर किया है कि फाइनल ईयर की जो यूनिवर्सिटी एग्ज़ाम है वो फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में होने वाली है। तो इसका इम्पैक्ट आपके MHT CET के एग्ज़ाम डेट के ऊपर पड़ सकता है फ्रेंड्स, क्योंकि ये जो फाइनल ईयर की एम जो एग्ज़ाम है फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में होने वाली, ये घर में बैठ के ही होने वाली है फ्रेंड्स। मीन्स इतने बच्चों को वो घर से बाहर नहीं जाने देने वाली सर गवर्नमेंट, तो इतने बच्चों को नहीं जाने देनी तो आपको कैसे जाने दे सकती है। तो इसी वजह से बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि जो आपके MHT CET की जो एग्ज़ाम है वो 15 अक्टूबर के बाद में या फिर नवंबर के मंथ में हो सकती है फ्रेंड्स। तो 15 अक्टूबर के बाद में होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ सकते हैं। और अभी वो जेईई मेंस के ऊपर भी टोटल एनालिसिस करेगी कि उससे भी कुछ प्रॉब्लम क्रिएट होता है क्या, अभी जेईई मेंस की जो इस मंथ में जो एग्ज़ाम होने वाली है तो उससे कुछ प्रॉब्लम क्रिएट होता है क्या, और उसका एनालिसिस करके वो आपकी एग्ज़ाम की डेट फिक्स कर देंगे। तो बहुत ज़्यादा चांसेस बढ़ जाते हैं कि जो आपकी एग्ज़ाम की डेट है वो 15 अक्टूबर के बाद ही होने के चांसेस बढ़ जाते हैं फ्रेंड्स। वैसे अगर आपको लगता है कि नहीं जेईई मेंस के ऊपर ही वो एग्ज़ाम की डेट डिक्लेयर करेंगे तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो बना के रखा है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी फ्रेंड्स। तो अभी तो लग रहा है कि आपकी एग्ज़ाम 15 अक्टूबर के बाद ही होगी। तो जिन्होंने भी स्टडी अभी तक चालू नहीं की है फ्रेंड्स, चालू कर दीजिए, अभी भी बहुत ज़्यादा टाइम है, तो दो मंथ में भी आप बहुत ज़्यादा पोर्शन ख़त्म कर सकते हैं। तो ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए आप coep world से specially design by expert 10 mock test in only 30 rupees में भी बाय कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, लिमिटेड टाइम के लिए ऑफर चल रहा है। तो इससे अभी तक आपने कितनी स्टडी की है और अभी कितनी बाकी है, आप कैसे सिली मिस्टेक कर रहे हैं, एक्यूरेसी की लेवल कितनी है आपकी, टाइम मैनेजमेंट कैसे करना है, उसकी टोटल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और MHT CET की बेस्ट स्ट्रेटजी ई बुक भी बाय कर सकते हैं, स्पेशली डिज़ाइन बाय एक्सपर्ट। उसमें आपको स्ट्रेटजी कैसे डिज़ाइन करनी है, लास्ट 15 मंथ में 15 डेज़ में कैसे पढ़ना है, 30 डेज़ में कैसे पढ़ना है, फ्री में MHT CET के बुक कैसे डाउनलोड करने हैं और टॉप कॉलेज के कट ऑफ मार्क क्या रह सकते हैं, इंजीनियरिंग, बीएससी, फार्मेसी, तो उनके देख के भी आप पढ़ सकते हो और कितनी पढ़ाई करने की ज़रूरत है वो भी आपको समझ में आ जाएगा। उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए आप MHT CET की प्रिपरेशन टिप्स ये प्लेलिस्ट भी ओपन करके देख सकते हैं। चैनल के ऊपर मैंने बहुत सारे ऑलरेडी वीडियो बना के रखे, वहाँ पे आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो मिल जाएंगे। तो चैनल पे जाके विजिट करके MHT CET preparation tips ये प्लेलिस्ट भी आप जाके ओपन करके देख सकते हैं। तो इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ ज़रूर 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 शेयर कर दीजिए ताकि उसकी भी कुछ इस वीडियो से हेल्प होनी चाहिए। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि आने वाले दिनों में मैं कौन सा भी वीडियो इसके रिलेटेड अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। So thank you very much.